आज के इस वीडियो में हम chemical examination of urine का पूरा पार्ट क्लियर करेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको chemical examination of urine अच्छे से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हम देखेंगे estimation of bile salt in urine. Urine में bile salt का एस्टिमेशन देखेंगे, ठीक है। तो देखिए bile salt क्या होता है, सबसे पहले हम इसको जानते हैं। Bile salt बाइल के प्राइमरी कंपोनेंट्स में से एक होता है। क्या होता है? Bile salt जो होता है वह बाइल के प्राइमरी कंपोनेंट्स में से एक होता है। बाइल क्या होता है? ग्रीनिश येलो तरल पदार्थ यानी फ्लूइड क्या होता है, पार्ट होता है, ठीक है, जो लीवर से बनता है। कहाँ से बनता है? लीवर से बनता है, ठीक है। और हमारे गैल ब्लेडर में क्या होता है, जमा होता है यानी स्टोर होता है। लीवर में बनता है बाइल जो होता है वो लीवर में बनता है और हमारे गैल ब्लेडर में क्या होता है, स्टोर होता है। ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा इमेज में, डायग्राम में। ये देखिए, ये यहाँ पे है लीवर, ठीक है, ये है लीवर। लीवर में क्या है, ये जो पूरा आपको दिख रहा होगा ये पार्ट, ये है लीवर। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बाइल जो है इसका प्रोडक्शन होता है, यहाँ पे बनता है। और ये जो दिख रहा है ये ग्रीन कलर का, इस पार्ट में आपका जो बाइल है वो स्टोर होता है, ठीक है। तो ये था बाइल। अब आगे देखिए, नेक्स्ट है लार्ज फैट ड्रॉपलेट को स्मॉल फैट ड्रॉपलेट में कन्वर्ट करता है। कौन करता है? बाइल करता है, ठीक है। Bile salt जो है वो लार्ज फैट ड्रॉपलेट को क्या करता है, स्मॉल फैट ड्रॉपलेट में कन्वर्ट करता है। और फैट क्या करता है, फैट का इमल्सिफिकेशन करता है। कौन करता है? बाइल करता है, फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, ठीक है, तोड़ता है। कौन करता है? बाइल करता है, ठीक है। अब Bile salt देखिए कौन कौन से हैं। पहला है कोलेट, पहला है फर्स्ट कोलेट, दूसरा है ग्लाइकोलेट, तीसरा है चौराकुलेट, पांचवा है, चौथा है सोडियम ग्लाइकोलेट और पांचवा है सोडियम चौराकुलेट, ठीक है। ये सभी क्या है, Bile salt हैं। अब हम एस्टिमेशन कर रहे हैं तो इसका हमका एम हमारा क्या होगा, तो हमारा एम है to determine bile salt in urine. हम यूरिन में Bile salt का क्या करेंगे, डिटर्मिनेशन करेंगे। आगे देखिए, आगे है मेथड। तो मेथड हमारा कौन सा है, हेज मेथड। कौन सा मेथड है, हेज मेथड है, ठीक है। इसका प्रिंसिपल देखिए, यूरिन में प्रेजेंट Bile salt urine का सरफेस टेंशन रिड्यूस कर देता है। क्या करता है, यूरिन में Bile salt प्रेजेंट अगर है तो क्या करेगा, यूरिन का सरफेस टेंशन को रिड्यूस कर देगा। फिर हम क्या करेंगे, उसमें सल्फर पाउडर ऐड करेंगे, कितना, एक चुटकी, एक पिंच मान लो, एक पिंच हम ऐड करेंगे तो वहाँ क्या होगा, जिग जैग पैटर्न में बॉटम में सेटल डाउन हो जाएगा, ठीक है। ये था इसका Bile salt का एस्टिमेशन करने के लिए इसका प्रिंसिपल था। अब Bile salt का एस्टिमेशन करने के लिए कौन कौन से रिक्वायरमेंट लगेंगे इसको देखिए। तो पहला लगेगा टेस्ट ट्यूब लगेगा, यूरिन सैंपल लगेगा और सल्फर पाउडर लगेगा, ज़्यादा और कुछ नहीं लगेगा। इसका प्रोसीजर देखिए, प्रोसीजर है, सबसे पहले क्या करेंगे, क्लीन एंड ड्राई क्या करेंगे, टेस्ट ट्यूब लेंगे। सबसे पहले clean and dry test tube लेंगे, उसके बाद ग्रेजुएटेड पिपेट के हेल्प से थ्री एम एल यूरिन को ऐड करेंगे, किसमें, टेस्ट ट्यूब में ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद फिर एक पिंच सल्फर पाउडर को ऐड करेंगे। क्या ऐड करेंगे? सल्फर पाउडर को ऐड करेंगे। सल्फर पाउडर ऐड करेंगे, देन उसके बाद हम रिजल्ट को एब्जॉर्ब करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। अगर सल्फर पाउडर क्या होता है, फ्लॉट कर रहा होगा तब टेस्ट क्या है, निगेटिव है। अगर ऊपर में फ्लॉट कर रहा है, तैर रहा है तो निगेटिव होगा। लेकिन अगर जिग जैग पैटर्न में क्या हुआ, बॉटम में सेटल डाउन हो गया तो रेस्ट टेस्ट रिपोर्ट जो होगा वो पॉजिटिव होगा। अभी आपको प्रिंसिपल में क्या बताया गया कि अगर यूरिन में bile salt प्रेजेंट है तो क्या होगा, सरफेस टेंशन उसका रिड्यूस कर देगा। और जब हम सल्फर पाउडर ऐड करेंगे तो जिग जैग पैटर्न में क्या होगा, बॉटम में सेटल डाउन हो जाएगा। तो अगर सेटल डाउन हो गया तो पॉजिटिव है, अगर ऊपर में फ्लॉट कर रहा है तो क्या है, निगेटिव है। इसका सिग्निफिकेंस क्या है, लीवर में इन्फेक्शन होगा, ठीक है, और जॉन्डिस के कंडीशन में क्या होता है, bile salt हमारे यूरिन में आता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है estimation of bilirubin in urine. Urine में bilirubin का एस्टिमेशन हम देखेंगे, ठीक है। अगर हमारे यूरिन में bilirubin आ रहा है तो हम कैसे पता करेंगे, ठीक है। तो एम हमारा क्या रहेगा, to determine bilirubin in urine. Method कौन सा रहेगा, फाउचेट्स मेथड। कौन सा रहेगा, फाउचेट्स मेथड। अब इसका प्रिंसिपल देखिए, यूरिन में present sulphate molecule barium chloride के साथ रिएक्ट करके बैरियम सल्फेट बनाता है। यूरिन में क्या होगा, अगर इसमें bile salt प्रेजेंट है तो क्या मतलब bilirubin अगर प्रेजेंट है इसमें तो क्या होगा, बाइल सॉरी सल्फेट मोलेकुल जो होगा वो बैरियम क्लोराइड के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करेगा। रिएक्ट करके क्या करेगा, बैरियम सल्फेट बनाएगा, ठीक है, और प्रेसिपिटेशन शो करेगा। यूरिन में प्रेजेंट बेली bilirubin जो होगा वो प्रेसिपिटेशन के साथ चिपक जाएगा, अडहेयर हो जाएगा, अडहेयर हो जाएगा यानी चिपक जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब हम फाउचेट्स रिएजेंट को ऐड करेंगे, ऐड करने पर क्या होगा, present bilirubin trichloro acetic acid के प्रेजेंट में क्या करेगा, फेरिक क्लोराइड के साथ रिएक्ट करके ऑक्सीडाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा, जिसके कारण जो bilirubin रहेगा वो बिलीवर्डिन में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि ग्रीन कलर का कॉम्प्लेक्स रहेगा। ये क्या था इसका, ये था एस्टिमेशन ऑफ bilirubin का क्या था, प्रिंसिपल था। नेक्स्ट देखिए, इसमें अगर हम एस्टिमेट कर रहे हैं यूरिन में bilirubin प्रेजेंट है या नहीं प्रेजेंट है, इसको जानने के लिए रिक्वायरमेंट क्या क्या लगेंगे, तो पहला लगेगा टेस्ट ट्यूब लगेगा, ग्रेजुएटेड पिपेट लगेगा, फनल लगेगा, फिल्टर पेपर लगेगा और टेस्ट ट्यूब स्टैंड लगेगा। रिएजेंट में क्या लगेगा, फाउचेट्स रिएजेंट लगेगा। सैंपल में यूरिन सैंपल लगेगा। अब इसका प्रोसीजर जानते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा वही तरीका रहेगा, सबसे पहले clean and dry test tube लेंगे, उसके बाद इक्वल अमाउंट में यूरिन एंड बैरियम क्लोराइड को ऐड करेंगे। क्या करेंगे, यूरिन और बैरियम क्लोराइड को इक्वल अमाउंट में ऐड करेंगे, ठीक है। उसके बाद प्रेसिपिटेशन अगर आता है तो उसको फिल्टर पेपर की हेल्प से अलग कर लेंगे। अगर प्रेसिपिटेशन आता है तो उसको फिल्टर पेपर के मदद से अदर आ, क्या करेंगे, अलग कर लेंगे। उसके बाद प्रेसिपिटेशन में फाउचेट्स रिएजेंट को ऐड करेंगे। प्रेसिपिटेशन में क्या करेंगे, फाउचेट्स रिएजेंट को ऐड करेंगे, ठीक है। अब क्या होगा रिजल्ट देखिए, रिजल्ट में precipitation colour converted into green colour. अगर क्या होगा, जो प्रेसिपिटेशन है उसमें अगर हमने फाउचेट्स रिएजेंट को डाला है और उसका कलर क्या हुआ, ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो गया, तो क्या है, पॉजिटिव है। अगर कलर नहीं चेंज होता है तो क्या है, निगेटिव है, ठीक है।
अब देखिए इसका सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस है haemolytic jaundice, hepatic jaundice, liver disorder और ऑटो इम्यूनिटी की कंडीशन में क्या होगा, bilirubin हमारे यूरिन में आएगा। अब देखिए एस्टिमेशन ऑफ ketone bodies, इसका एम क्या रहेगा हमारा, हम यूरिन में क्या करेंगे, डी ketone बॉडी का डिटर्मिनेशन करेंगे। प्रिंसिपल देखिए, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड एल्कलाइन मीडिया में यूरिन में प्रेजेंट ketone बॉडी के साथ रिएक्ट करेगा और पर्पल कलर का प्रोड्यूस करेगा। क्या करेगा, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड क्या करेगा, एल्कलाइन मीडिया में यूरिन में प्रेजेंट ketone बॉडी के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करेगा। रिएक्ट करके क्या करेगा, पर्पल कलर प्रोड्यूस करता है। ये इसका प्रिंसिपल है। रिक्वायरमेंट इसमें क्या क्या लगेगा, टेस्ट ट्यूब लगेगा, टेस्ट ट्यूब स्टैंड लगेगा, ग्रेजुएटेड पिपेट लगेगा, ये सब इसमें रिक्वायरमेंट लगेंगे। और यूरिन लगेगा और पास्चर पिपेट लगेगा। रिएजेंट की बात करें तो रिएजेंट में अमोनियम सल्फेट लगेगा, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड लगेगा और लिकर अमोनिया लगेगा। मेथड कौन सा रहेगा, मेथड रहेगा रोथरास मेथड। अब इसका प्रोसीजर जानते हैं। तो प्रोसीजर है, सबसे पहले clean and dry test tube लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, clean and dry test tube लेंगे। देन उसके बाद ग्रेजुएटेड पिपेट के हेल्प से पाँच से दस एम एल यूरिन ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद फिर क्या करेंगे, उसके बाद उसमें अमोनियम सल्फेट सेचुरेटेड पॉइंट तक क्या करेंगे, डिजोल्व करेंगे सेचुरेटेड पॉइंट तक, ठीक है। उसके बाद सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड का एक क्रिस्टल ऐड करके उसको डिजोल्व करेंगे, एक क्रिस्टल फॉर्म में रहता है, ठीक है, पत्थर जैसे। तो क्या करेंगे, उसको एक क्रिस्टल लेंगे और उसमें क्या करेंगे, डिजोल्व करेंगे। डिजोल्व करने के बाद पास्चर पिपेट के हेल्प से वॉल के थ्रू क्या करेंगे, स्मॉल अमाउंट में क्या ऐड करेंगे, लीकर एमोनिया, अमोनिया को ऐड करते हैं। उसके बाद रिजल्ट को ऑब्जर्व करते हैं। रिजल्ट क्या आता है, अगर पॉजिटिव रहेगा तो टेस्ट ट्यूब के सरफेस में पर्पल कलर का रिंग फॉर्म शो करेगा। क्या करेगा, अगर पॉजिटिव रहेगा तो टेस्ट ट्यूब के सरफेस पे रिंग फॉर्म शो करेगा, ठीक है। अगर निगेटिव रहेगा तो नो कलर चेंज, कोई भी कलर चेंज नहीं होगा। नेक्स्ट है एस्टिमेशन ऑफ urobilinogen. Urobilinogen कब हमारे यूरिन में आता है उसका हम कैसे डिटरमाइन करेंगे उसको देखिए। तो एम हमारा वही रहेगा, to determine urobilin in urobilinogen in urine, ठीक है। मेथड रहेगा ईयरलिच मेथड। प्रिंसिपल रहेगा di di amino sorry di methyl amino benzaldehyde urobilinogen के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करेगा। कौन करेगा, डाई मिथाइल एमिनो बेंजल्डिहाइड urobilinogen के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करेगा। देन क्या करेगा, रेड कलर का कॉम्प्लेक्स शो करेगा। यह कलर कॉम्प्लेक्स क्या करेगा, यूरिन में प्रेजेंट urobilinogen के कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रपोजनल होगा, ठीक है। रिक्वायरमेंट इसमें क्या लगेगा, टेस्ट ट्यूब लगेगा, ग्रेजुएटेड पिपेट लगेगा और रिएजेंट में ईहरलिच रिएजेंट लगेगा। प्रोसीजर जानते हैं तो प्रोसीजर सबसे पहले क्लीन एंड ड्राई क्या करेंगे, टेस्ट ट्यूब लेंगे। उसके बाद ग्रेजुएटेड पिपेट के हेल्प से क्या करेंगे, उसमें वन एम एल ईयरलिच क्या करेंगे, रिएजेंट को ऐड करेंगे, उसके बाद 10 एम एल यूरिन ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद 5 से 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। देन रिजल्ट को ऑब्जर्व करेंगे। रिजल्ट अगर पॉजिटिव होगा तो रेड या फिर पिंक कलर का कॉम्प्लेक्स दिखाई देगा, यदि निगेटिव रहेगा तो कोई भी कलर चेंज नहीं होगा। सिग्निफिकेंस क्या रहेगा, लीवर डिजीज़ के कंडीशन में और हेपेटी हेपेटाइटिस के कंडीशन में क्या होता है, Urobilinogen आता है। तो आज के इस वीडियो में हमने पूरा chemical examination of urine को कवर कर दिया। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इसी तरह का वीडियो हम डेली आपके लिए प्रोवाइड करते रहते हैं। Thank you.